लॉ कॉन्क्लेव में देखे भी कि एनएलएस बैंगलोर में आज हमारे पढ़ाए हुए Patna सेंटर से all India rank two, all India rank seven, all India rank eight सभी वहाँ मौजूद होकर थे और सर से सभी ने अवार्ड भी पाया। तो उससे कहीं ना कहीं ये अवार्ड सेरेमनी रखने का भी मेरा एक मोटो था कि उससे हमारे जो आने वाले बैचेज हैं, हमारे bihar के और जो बच्चे हैं, उन्हें भी एक इंस्पायरेशन मिले कि स्वामी सर आगे या वो ऐसे लोग हमें आकर के अवार्ड देंगे।
नमस्कार, आप News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। लॉ प्रेप ट्यूटोरियल द्वारा आज Patna के ज्ञान भवन में कॉन्क्लेव का आयोजन किया गया, जहां पूर्व केंद्रीय मंत्री प्रसिद्ध चेहरों में से एक डॉक्टर Subramanian Swamy शिरकत किए और कानून के पढ़ाई पढ़ रहे बच्चों को मार्गदर्शन दिया। हमारे साथ बात करने के लिए हैं लॉ प्रेप ट्यूटोरियल के आ, को फाउंडर अभिषेक जी, और इनसे हमारा सवाल है कि आज जो आपने ऐतिहासिक कार्यक्रम किया उसके बारे में क्या आपकी राय है?
मुझे आज बहुत गौरवान्वित महसूस हो रहा है वंदना जी, जगह आज कम पड़ गई, अगर शायद थोड़ी और जगह होती तो आप वहाँ पे लगातार मौजूद थी। बच्चे सीढ़ियों पे बैठे हैं और एक भी बच्चा पूरे कॉन्क्लेव से गया नहीं, पूरी कॉन्क्लेव भरी हुई। और सबसे बड़े चीज़ मैं क्या बोलूँ, हमारे जब गुरु ही उस स्टेज पे थे जिनसे मैंने हर चीज़ सीखा है और आज उन्हीं के सिखाए हुए कदमों पे चल रहा हूँ और अपने बच्चों को ट्रेन कर रहा हूँ, जब वही आकर के उनको मार्गदर्शन दे रहे थे, बता रहे थे, हर एक क्वेश्चंस का जवाब उन्होंने दिया है। लेकिन कहीं ना कहीं समय की उन लोग को भी पाबंदियां रहती हैं, सर को फिर वापस दिल्ली जाना था, नहीं तो सो तो ये और भी लंबा होना था, ये प्रश्न उत्तर तो खत्म ही नहीं हो रहा था। तो आज ये हमारे bihar के धरती के लिए ये पहला लॉ कॉन्क्लेव था और अब लॉ प्रेप ने ठान लिया है हर वर्ष इस तरीके की लॉ इवेंट बड़े पैमाने पे हर वर्ष हम लोग करेंगे।
जब सर ने अपने बारे में बताया, अपने जीवन के संघर्षों के बारे में बताया, काफ़ी तालियां बजी, बच्चों में हाई जोश देखने को मिला। जब हमने बच्चों से भी बात करने की कोशिश किया, अब उनके प्रति वो लक्ष्य जो उनके सामने है वो लग, दिख, लग, वो जोश और जज्बा कम नहीं रहा है।
देखिए, अब हर बच्चे जोशों से भर गए हैं। खासकर आपने देखा होगा उन्होंने महिलाओं को लेकर के काफ़ी, बच्चियों को लेकर के काफ़ी ज़्यादा फोकस किया कि आप लोग बढ़ें, हर एक बच्चियां लॉ करें, लॉ पे फोकस करें। उन्होंने ये भी बोला कितनी बड़ी कैरियर अपॉर्चुनिटीज़ है लॉ में, जो हम लोग एक सोचते हैं, जो bihar में कहावत भी है, जो कुछ नहीं करते वो लॉ करते हैं, वो आपके सामने मन से उतने बड़े चेहरे ने आज कहा कि कितनी बड़ी बड़ी स्कोप है। और जब सर अपने एक एक कहानियों को बताया, उन्होंने जयललिता जैसे लोगों से फाइट करते हुए उन्होंने अपना लाइव एग्जाम्पल दिया, तो उससे ज़रूर बच्चों को इंदिरा गांधी से फाइट किया और आज आईआईटी के प्रोफेसर हटाए गए थे और उन्होंने केस जीत गया और उसका पूरा पैसा उन्हें मिला है, टिल रिटायरमेंट तक का पूरा अमाउंट मिला, डे वन से लेकर रिटायरमेंट तक का।
उन्होंने इंदिरा गांधी से भी फाइट किया।
तो ये कहीं ना कहीं बच्चों में तो जोश भरेगी ही ना। हमारे bihar में ऐसा कोई वक्ता नहीं है जो लॉ पे इतना ज़्यादा बता पाए।
Bihar के बच्चों के बारे में भी उन्होंने काफ़ी अच्छी खासी बातें बताई और यहाँ के धरती से जो जो महान महान व्यक्ति पैदा हुए उन लोगों के बारे में भी उन्होंने बताया। महिलाओं को लेकर के उन्होंने एक बड़ी बात कही, उन्होंने कहा कि आ, आप कभी भी ये ये मत सोचिए कि आप महिला हैं और महिला होने के नाते आपको कोई एडवांटेज के तौर पे ये करें, तो वो बातें क्या थी?
देखिए, एक बच्ची ने प्रश्न पूछा था कि क्या प्रैक्टिस के टाइम क्या महिलाओं को कुछ एडवांटेज मिलता है क्या, तो सर ने उसका जवाब दिया था कि नहीं, प्रैक्टिस में जब आप लिटिगेशन में आते हैं तो आप सब इक्वल हो जाते हैं, वहाँ मेन और फीमेल कुछ नहीं देखा जाता है। आप खुद में ऐसा बनाएं। उन्होंने कुछ एग्जाम्पल भी दिया एडवोकेट्स का, जो फीमेल एडवोकेट्स है वो कैसे आज देश में नाम कर रही हैं। तो उसको सुन करके बच्चे काफ़ी मोटिवेट हुए और हर बच्चियों में ये एक पॉजिटिव फीलिंग आया। अभी आपने कहा कि आपने हर बच्चों से, बच्चों और बच्चियों से बात किया, सब में एक पॉजिटिव वाइब्स भरा हुआ है। तो सर का वो जो बात कहा हुआ है वो तो ऐसा चीज़ है जो हमारे अंदर अभी पॉजिटिव जो अगर आप पूछेंगे एक हज़ार परसेंट एनर्जी हाई हो चुकी है, तो हमारे बच्चों में तो दस हज़ार परसेंट हाई हो चुकी होगी।
सबका ब्लेसिंग भी अभिषेक जी आपको मिल रहा है। बच्चों के साथ साथ बच्चों के जब पेरेंट्स से भी हमने बात करने की कोशिश की, उन्होंने भी काफ़ी आपको जो है बधाई दिया और कहा कि यह पहली बार हुआ है। और सबके जुबान पे बस एक ही चीज़ है, लॉ प्रेप ट्यूटोरियल एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां बच्चों को एक सही मार्गदर्शन दिया जा रहा है। क्या मंत्र है?
देखा जाए, मैंने आपको मंच से भी मैंने जब मुझे मौका मिला तो मैंने बोला था कि जब मैं पूरी bihar में अवेयरनेस जर्नी को स्टार्ट किया, जागरूकता फैलाने का काम स्टार्ट किया, ये बहुत कठिन जर्नी था क्योंकि bihar के हर जिला में जाना और हर स्कूल्स में जा कर के, तो जब 500 बच्चे बैठते थे उसमें 5 लोगों की हाथ खड़ी होती थी कि जो लॉ के बारे में और क्लैट को कैरियर ऑप्शन के बारे में जानते थे। तो कहीं ना कहीं ये एनर्जी हमको वहाँ दिखी कि हमारा bihar इतना पीछे क्यों रहेगा। आज उसी के कारण, इसी मुहिम के कारण हमने इस लॉ कॉन्क्लेव को आयोजित किया और आज आपने उस लॉ कॉन्क्लेव में देखे भी कि एनएलएस बैंगलोर में आज हमारे पढ़ाए हुए Patna सेंटर से all India rank two, all India rank seven, all India rank eight सभी वहाँ मौजूद होकर थे और सर से सभी ने अवार्ड भी पाया।
बिल्कुल।
तो उससे कहीं बच्चे हैं, हमारे bihar के और जो बच्चे हैं उन्हें भी एक इंस्पायरेशन मिले कि स्वामी सर आगे या वैसे लोग हमें आकर के अवार्ड देंगे।
आगे और क्या-क्या आपने सोचा है?
देखिए, अभी तो सबसे पहले हम लोग अपने बच्चों को हर वर्ष निरंतर, अभी चार वर्षों से हम लोग इंडिया टॉपर्स देते आ रहे हैं, इंडिया टॉपर्स के साथ साथ bihar टॉपर्स भी। तो हमारा सबसे पहला जो एम और टारगेट फिक्स है कि हर वर्ष इंडिया और bihar टॉपर्स देने का वो कंटिन्यू रहे। चार साल तो मैंने बरकरार कर लिया है, हर वर्ष अब क्योंकि आदत लग गई है कि रैंक वन की, Bihar rank one, India rank top ten में रहे, ये आदत सी लग गई है। अगर वो नहीं रहेगी तो कहीं ना कहीं हमारे ब्रांड पे भी इम्पैक्ट पड़ेगा और इतनी बड़ी बड़ी कॉन्क्लेव कराने का फिर कोई फ़ायदा नहीं रहेगा। तो ये सबसे बड़ा एम है कि हम हर वर्ष इंडिया टॉपर्स डे और bihar टॉपर्स डे।
अपने बच्चों को क्या संदेश देंगे?
बच्चों को और उनके पेरेंट्स को मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ कि आज उस इस कॉन्क्लेव में वो आए। और आपके चैनल के माध्यम से ये भी कहूँगा, कुछ लोगों को शायद सीट मिलने में परेशानियाँ हुई तो वो छोटी बड़ी चीज़ें होती हैं तो उन्होंने उसको भी नज़रअंदाज किया।
वो होती है, छोटी बड़ी चीजें होती ही होती रहती है। हम्म,
हमारे लॉ प्रेप के बच्चे, मैंने एक अनाउंसमेंट किया, सभी बच्चे अपने सीट को छोड़ के अपने पेरेंट्स को दे करके सीढ़ियों पे बैठ गए, आपने देखा भी।
निश्चित, बिल्कुल
तो ये कहीं ना कहीं हमारे डिसिप्लिन को दिखाता है।
निश्चित।
तो इन सब चीज़ों को फॉलो करेंगे और हमारे बच्चों के साथ हमेशा अभिषेक सर उनका खड़ा है, हर कदम पे खड़ा है और हर वर्ष अब लॉ कॉन्क्लेव इसी तरह से आयोजित किए जाएगी।
बहुत बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। सर ने एक बहुत बड़ी बात कही अभिषेक जी ने, साफ तौर से उन्होंने कहा कि हमारा एक ही लक्ष्य है कि नंबर वन पर बन, बनी रहे और ये काफ़ी वर्षों से बन, चला आ रहा है प्रक्रिया और आगे भी ये चाहते हैं कि नंबर वन पे ये ला प्रेप ट्यूटोरियल जो है वह बना रहे। और साथ ही साथ आज के कॉन्क्लेव को लेकर भी इन्होंने कहा कि आगे इससे भी और बड़ा कार्यक्रम जो है वह आयोजन किया जाएगा और बच्चों में आज जो जोश और जुनून जो जज्बा देखा गया तो आगे आने वाले भविष्य में उन बच्चों का भी भविष्य जो है वह बेहतर होने वाला है, क्योंकि सर का जो मार्गदर्शन मिला उनसे कई बच्चे इंस्पायर भी हुए हैं। सहयोगी आकाश के साथ News4Nation Patna.